प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दिना चैनल पर पहली बार आये हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जुरूर दबा लेना और साथ में नोटिफिकेशन को भी आल कर लेना तो सबसे पहले आपको इस application को डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है Google Keyboard आपको प्लेश टोर के उपर आ जाना है और यहाँ पर इस application को अवरने mobile phone में डाउनलोड कर लेना है उसके बाद आता है दोस्तो इस application को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं और अपने keyboard पर अपना photo, profile वगरा लगा सकते हैं तो आपको मैं पहले दिखा देता हूँ कि आपको यकीन हो जाएगा जैसे मैंने यहाँ पर अपने messages में जाकर आपको दिखा देता हूँ अपने keyboard को की आप यहाँ पर देख लीज़े दोस्तो कोई भी option हमारा यहाँ पर नहीं है लेकिन अगर मैं इस keyboard का इस्तेमाल करके आपको यहाँ पर अपना photo लगा गे दिखा देता हूँ जैसे यहाँ पर हमारे keyboard पर कोई भी photo नहीं लगा हुआ है अब आपको करना क्या है अपने mobile phone की setting में चले जाना है यहाँ पर जाने के बाद आपको नीचे की तरफ चले आना है और यहाँ पर additional setting का option आपको नजर आएगा इसके उपर आपको click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर language input का option आपको नजर आएगा हर mobile में अलग-अलग setting होती है तो आप इस setting को ढून लेना यहाँ पर आपको language input के उपर click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर option आपको नजर आ जाएगा current keyboard का यह देख लिए current keyboard का option यहाँ पर आ चुका है आपको इस पर click कर लेना है और यहाँ पर आपको Google keyboard को select कर लेना है आपके mobile phone में पहले से कोई keyboard अगर install होगा तो आपको इसको change कर लेना है यहाँ पर Google keyboard पर आपको click कर लेना है click करने के बाद यहाँ से हमारा सारा काम हो चुका है अब मैं आपको अपने keyboard पर लेकर चला जाता हूँ और यहाँ पर देख लीजे मेरा photo यहाँ पर लगा हुआ है अब मैं इसको आपको change करके दिखा देता हूँ पहले मैंने इसको लगाया था पहले मैं कोई भी application का अगर review करता हूँ तो पहले मैं उसको खुद इस्तेमाल करके देखता हूँ उसके बाद मैं आप लोगों के लिए decide करता हूँ कि यह application testable है या नहीं है तो यहाँ पर देख लीजे दोस्तों मैंने फोटो को किस तरह से लगाया वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर three dots आपको नजर आ जाएंगे इस three dots के option पर आपको click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर आपको theme का option मिल जाएगा आप अपने theme को यहाँ पर select कर सकते हैं बहुत सारी theme आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी कोई अगर theme आप download करना चाहते हैं basically मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे मैंने इस theme पर click किया तो यह theme देख लीजे कुछ इस तरह से नजर आएगी यहाँ पर बहुत सारी theme आपको नजर आएंगी जिस theme को आप अपने keyboard पर लगाना चाहते हैं उसको आप लगा सकते हैं अगर आप अपनी gallery से किसी photo को लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर पलस के icon पर आपको click कर लेना है यह आपके mobile phone की gallery में आपको लेकर चला जाएगा अब आपको अपना कोई भी एक photo select कर लेना है जैसे मैं इस photo को select कर लेता हूँ और इसको आप zoom in, zoom out भी कर सकते हैं आप जितना चाहें उतना photo यहाँ पर ले सकते हैं चाहें कितना बड़ा लेना चाहें आप अपने हिसाब से decide कर लीजिए दोस्तों कि आपको कितना लेना है उसके बाद आपको करना क्या है यहाँ पर next के button पर click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर आपको एक option नजरा जाएगा adjust brightness का तो यह देख लीजे इसका मतलब क्या है जैसे आपको अपना पूरा photo दिखाना है आप keyboard को कम दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पर इसकी brightness को full कर लीजे या आप दोनों चीजों को थोड़ा थोड़ा दिखाना चाहते हैं तो आपका photo भी नजराएगा और आपके keyboard भी नजराएगे आप इसको बिल्कुल down करके keyboard को ही select कर सकते हैं यह देख लीजे आप अपना photo जितना चाहें उतना यहाँ पर लगा सकते हैं उसकी brightness को select कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर full करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको एक done का option नजरा जाएगा इस done के option पर आपको click कर लेना है और यहाँ पर apply का option नजरा जाएगा इस apply पर click कर लेना है अगर किसी कार्ण से आप इसको delete करना चाहते हैं अपने photo को दूसरा लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको delete भी कर सकते हैं otherwise अगर आप कोई इस pencil के icon पर click करके अगर आपने zoom ज़्यादा कर लिया है या zoom out ज़्यादा कर दिया है तो आप इसको select कर सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसको adjust कर सकते हैं उसके बाद आपको save के button पर click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर apply का option नज़र आएगा इस apply के option पर आपको click कर लेना है अब मैं जैसे अपने keyboard पर click करूँगा तो यह देख लिए दोस्तो मेरा photo change हो चुका है और जो पहले मेरा photo था अब मैंने उसको change करके आपको दिखा दिया है और उसको किस तरह से लगाना है अपने keyboard पर वो भी मैंने आपको बता दिया है तो इस तरीके से आप अपने keyboard पर अपने मन चाहे photo, wallpaper, theme लगा सकते हैं तो यह थी दोस्तो एक छोटी सी वीडियो तो आई होप यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेर कर देना अगर इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबा लेना साथ में आल पर जरूर सिलेक्ट कर लेना ताकि नई वीडियो का नोटिवकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए तो मैं मिलता हूं दोस्तों फिर किसी ऐजे ऐसे ही मज़िदा टोपिक के साथ फिर किसी नेक्स दिन तब तक के लिए दीजिए इजाज़त जैहिन